अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? हम में से सबका दांत या दाढ़ के दर्द के साथ कभी ना कभी ज़रूर वास्ता पड़ता है। कभी ऐसा होता है कि अचानक रात को हमारी दाढ़ में दर्द शुरू हो जाता है और हम डॉक्टर भी अवेलेबल नहीं होता, कोई मेडिसिन भी हमारे पास नहीं होती। तो मैं आज आपके साथ दांत के दर्द का परमानेंट और इंस्टेंट दोनों तरह का ट्रीटमेंट शेयर करूंगी कि किस तरह से अगर अचानक आपकी दाढ़ में दर्द शुरू हो जाए तो आप उसका क्या ट्रिक यूज़ कर सकते हैं कि आपका दर्द ख़त्म हो जाए। ये परफ्यूम लिया है मैंने और एक छोटा सा कॉटन स्वैब लिया है। कॉटन स्वैब को आपने अच्छी तरह से परफ्यूम के साथ डिप कर लेना है। परफ्यूम लेना है, बॉडी स्प्रे यूज़ नहीं करना है। इसको आपने अच्छी तरह से डिप कर लेना है कि इसमें से परफ्यूम टपकने की इसी कंडीशन हो जाए, यानी इसको हैवी कर लिया है। जिस तरह पानी में डुबोया होता है इस तरह से परफ्यूम में डुबो लिया है और इसको जिस भी दाढ़ में दर्द हो रहा हो उसके ऊपर अच्छी तरह से मसल देना है। कोशिश करें कि ये आपकी बाकी की स्किन पे ना लगे, जस्ट दाढ़ पे ही इस कॉटन को लगाएं और उसके बाद उसके ऊपर रख कर रुई को कवर कर दें अच्छी तरह से और 10 मिनट तक दबा कर रखें। आपका दर्द जो है वो फ़ौरन ख़त्म हो जाएगा। ये परमानेंट ट्रीटमेंट नहीं है, ये सिर्फ वक्ती तौर पर है कि अगर रात को या किसी भी वक्त अचानक दर्द होता है तो आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। और ये परमानेंट ट्रीटमेंट है, इसके लिए मैं एक रेमेडी शेयर कर रही हूँ आपके साथ। यहाँ पे मैंने फटकड़ी ली है, ये इजीली हर जगह अवेलेबल होती है। इसका मैंने पाउडर बना लिया है और ये लौंग लिए हैं मैंने इस तरह से, और इसका भी मैंने पाउडर बना लिया है। दोनों चीज़ों का अच्छी तरह से पाउडर बनाना है, इनको मोटा नहीं रखना है, बारीक हो। और साथ में सादा नमक लिया है, कोई भी नमक जो आप घर में यूज़ करते हैं। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। हाफ टी स्पून मैंने फटकड़ी ली है, हाफ टी स्पून ही हमने लौंग का पाउडर लेना है और हाफ टी स्पून ही नमक। तीनों चीज़ें हमने सेम क्वांटिटी में ले ली हैं और इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब ये आपकी रेमेडी तैयार है। जब भी आपकी दाढ़ में दर्द हो आप उसके ऊपर ये अप्लाई करें। अप्लाई करने के लिए भी आप डायरेक्ट भी इसको अपनी फिंगर के साथ भी मल सकते हैं, लेकिन उसके अलावा भी आप जिस तरह से ब्रश करते हैं उस तरह से आप ब्रश के ऊपर भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। ये बहुत ही परफेक्ट किस्म की रेमेडी है। दांत का दर्द आहिस्ता आहिस्ता इससे ख़त्म हो जाता है मुकम्मल तौर पर, और कैविटी हो, अगर कीड़ा लगा हो तो वो भी ख़त्म हो जाता है। ये जिस तरह से ब्रश पे हम टूथपेस्ट लगाते हैं, टूथपेस्ट लगाने के बाद इसके ऊपर तकरीबन क्वार्टर टेबल स्पून इसको अच्छी तरह से इस तरह से फैलाकर क्वार्टर टेबल स्पून हम इसके ऊपर ये पाउडर लगाएंगे जो हमने तैयार किया है। इस तरह से इसको ब्रश की मदद से अपने दाढ़ पर अच्छी तरह से अप्लाई करें। जब तक आपका दाढ़ का दर्द होता रहे तब तक आपने उसके ऊपर ये अप्लाई करते रहना है। इंशाल्लाह आपका दर्द बिल्कुल ठीक हो जाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अल्लाह।